मैं फरहान और आप देखना शुरू कर चुके हैं IndianMediaBook. अमित शाह कलकत्ता पहुंचे दुर्गा पूजा के पंडाल का इनॉग्रेशन करने, लेकिन उनके दिमाग में दो ही बात हमेशा घूमती है, एक 370 और 35A। उन्होंने हमेशा ठान के रखा है कि एक समुदाय को हमेशा कुछ ना कुछ डोज देते रहेंगे।
कोई भी हिंदू, सिख, जैन, क्रिश्चियन शरणार्थी जो यहां आए हैं उसको भारत की सरकार भारत छोड़ने के लिए मजबूर नहीं करने वाली है, मजबूर नहीं करने। भारतीय जनता पार्टी की सरकार NRC के पहले सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लेकर आनी है, सीएबी लेकर आनी है। ये सीएबी का मतलब है भारत के अंदर जितने भी हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, क्रिश्चियन, जितने भी हिंदू शरणार्थी आए हैं वो सभी के सभी को भारत की नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी, हमेशा के लिए प्रदान करनी।
इसके ऊपर टिप्पणी लेने के लिए और रोशनी डालने के लिए हमने बुलाया है Sharyar Khan को। Sharyar Khan साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अमित शाह का वीडियो देखा होगा, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
कम्युनलिज्म है, फेसिस्ट फोर्सेस हैं। NRC का जो एक्सरसाइज कर रहे हैं, इससे भी बड़ा सर्कस एनुमरेशन का लोगों के इंडिया में क्या दुनिया में भी नहीं चला। ये एक तमाशा है। ये लोग मुस्लिम को भी, इलीगल इमिग्रेंट्स मुस्लिम्स को भी काउंट कर रहे हैं, उन्हें भी जाके वो फॉरेन ट्राइब्यूनल्स के सामने हिसाब देना, डॉक्यूमेंट्स देना, हिंदूज को भी कर रहे हैं, सारे सस्पेक्टेड लोगों को पूरे आसाम में कर रहे हैं, पूरे समुदाय को कर रहे हैं। और अमित शाह बोलते हैं, इसका जोक देखिए आप, ये लोग समझना कि बाकी के लोग डरो मत,
हम्म।
हिंद जाओ अपने कैडर्स को बोलते हैं जाओ दीदी के जो दीदी के दीदी के स्टेट में जाओ और बोलो कि हिंद, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी, क्रिश्चियन डरने की बात नहीं है, हमें उनको सिटीजनशिप बना लेते हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2016 लाके हमें बना लेते हैं, आपको डरने की जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये क्यों डर रहे हैं?
हम्म।
तो आप ये तमाशा क्यों कर रहे हैं? उनको क्यों बुलाना है फॉरेन ट्राइब्यूनल्स के सामने? आप सिर्फ बोल दो ना कि this exercise is only for Muslims, we will detect them and will deport them.
हम्म। Correct.
नहीं बोल सकते, अगर डिपोर्ट देम बोले तो बांग्लादेश will take offence, क्योंकि हमारे ऑनरेबल फॉरेन मिनिस्टर जाके बोले हैं कि this is internal matter.
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो तमाशा कर रहे हैं फरहान साहब, इंडिया जागना चाहिए अब, क्योंकि हम इंडिया के लोग हम एक हैं, भले ही मजहब अलग हो, ये इंडिया को बल्कनाइज कर देंगे इस रेट पे चले तो।
हम्म। हम्म।
होम मिनिस्टर का मतलब क्या है? आप, आप NRC कर रहे हैं, सबको गिनती कर रहे हैं, और कई लोगों को, लाखों के लोगों को आप इलीगल इमिग्रेंट डिक्लेयर कर रहे हैं। कई लोग मुस्लिम उसमें उनका परसेंटेज कम है शायद, क्योंकि बांग्लादेश से भाग के ऐसे मुस्लिम ने ना 1971 वॉर के बाद when Bangladesh declared itself as Islamic Republic, और वहां पे एक एनिमी एक्ट बोल के एनैक्ट करे हो।
हम्म। हम्म।
एनिमी एक्ट मतलब सिंपल ये है कि अगर कोई हिंदू वहां रह गया अगर वो भाग के इंडिया आ गया तो उसकी ज़मीन को गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश रिक्लेम करके ऑक्शन कर देती थी। They were 30% of Bangladesh was Hindus. Today it is only 9%. Maximum Hindus of Bangla migration are here.
हम्म।
तो मैक्सिमम इलीगल इमिग्रेंट्स वही साबित होंगे। फिर ये उनको कहते हैं कि नहीं आप डरो मत, हम आपको इंडियन सिटीजन बना बना देंगे। इस इसके क्या, what is the meaning of that?
हम्म।
आप आप ऑलरेडी इन लोगों को क्या किया है, आप 2014 से एक रूल बनाए हैं, the process of making them Indian citizens has begun without a law.
hmm.
Parliament में अभी अमेंडमेंट नहीं हुआ सिटीजनशिप एक्ट का, लेकिन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014 से इनका काम चालू हो गया है। ये बहुत ही कॉन्स्टिट्यूशन को बिल्कुल तोड़ने की, मरोड़ने की बात कर रहे हैं।
ये जो पहले ये कहते थे कि हम जो जितने भी घुसपैठी हिंदुस्तान में है उसको हटाएंगे, ये कॉमन बात थी।
हम्म
लेकिन आसाम के होने के बाद इनका पूरा सिनारियो, क्योंकि शुरू से लगता है कि हिडन एजेंडा था कि सिर्फ मुसलमानों को डराया जाएगा और इनके वोट बैंक को कम किया जाएगा। अब इस बात के ऊपर आपने देखा होगा कुछ दिन पहले Mahmood Madani ने एक टिप्पणी किया कि पूरे हिंदुस्तान में NRC होना चाहिए। तो जब NRC के बारे में इतनी बकवास बात जब आ रही है सामने, तो अब इनकी आवाज़ क्यों नहीं उठ रही है?
पहली बात, पहले पार्ट ऑफ द क्वेश्चन आपका था कि you know बोले कि सारे इलीगल इमिग्रेंट्स, आर्टिकल 15 कॉन्स्टिट्यूशन का ये बोलता है कि आप ऐसा कानून नहीं बना सकते that can target one community.
जी। Hmm.
Article 15, you can not discriminate on the basis of religion. Clear cut unconstitutional बात होम मिनिस्टर कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब ये कोर्ट में जाके इसका कोर्ट का फैसला करना, दूसरी बात कोर्ट में फैसला होना। दूसरी बात है मदानी साहब की, मुझे नहीं मालूम फरहान साहब वो किस हवे में है, क्या बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
क्या मदानी साहब चाहते हैं कि आ, कुछ मुसलमान पूरी हिंदुस्तान में, देखो इनका एम है, मदनी साहब को ये समझना चाहिए, with all due respects to Madani साहब एंड सारे मुस्लिम ऑडियंस जो आपके देख रहे हैं और सब लोग देख रहे हैं, क्या मदनी साहब को ये नहीं मालूम कि एक एक्सप्लिसिट ऑर्डर आया है फॉरेन ट्राइब्यूनल्स के जो जजेस बैठे हैं, जो झूठे मोटे छोटे मोटे इनको, कि जितने हो सके उतने मुस्लिम्स को आप इलीगल इमिग्रेंट्स डिक्लेयर करना। 19 मेंबर्स, उनको जजेस नहीं बोलते मेंबर्स, उन्होंने थोड़ा कम करे तो उनको 19 मेंबर्स को निकाल दी गवर्नमेंट कि आपके आपके ट्राइब्यूनल से कम लोग, आप कम लोगों को इलीगल इमिग्रेंट डिक्लेयर करो, काट दी।
हम्म।
क्या मदानी साहब को ये नहीं मालूम? क्या मदानी साहब को ये नहीं मालूम कि सारे foreign tribunals are controlled by one particular party who are against witch hunting against one particular community? Madani साहब को ये नहीं मालूम? क्या मदानी साहब इसको कंट्रोल कर सकते हैं? मदानी साहब महज एक मोहरा है, स्मॉल थिंग है।
हम्म।
समझना चाहिए इनको मदानी साहब को कि हिंदुस्तान अब वो नहीं रहा सेक्युलरिज्म नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कुछ यू नो ये लोग दबा के बैठ गए हैं। ये क्या कंट्रोल कर सकेंगे? कल किसी को भी बोल सकते हैं वो, एक बार डिक्लेयर कर दे फॉरेन ट्रिब्यूनल तो मैं और आप ईडियां घस जाएंगे हमको प्रूव करते करते, क्योंकि हिंदुस्तान सिटीजनशिप एक्ट भी एक अजब है।
हम्म।
ये आप ध्यान से सुनिए आम इंडिया के लिए 1950 26 जनवरी से लेकर 19 जुलाई फर्स्ट 1987 का इसके अंदर जो भी पैदा होता है इंडियन है, सिर्फ आसाम के लिए अलग है, 1971 एक्ट है।
हम्म।
मैं ये गुफ्तगू में आपसे ये भी पूछना चाहता हूँ कि जब ये कश्मीर जैसे स्टेट में आर्टिकल 370 डिस्क्रिमिनेटरी है, 35 ए जो कश्मीर का था वो भी डिस्क्रिमिनेट बोल के उसे कड़े ना, आप ये सिटीजनशिप एक्ट में जो सिटीजनशिप का अलग डेट ऑफ बर्थ देता, कट ऑफ डेट 71 देता इंस्टेड ऑफ 1987, उसको क्यों नहीं हटा सकते आप? क्या वो डिस्क्रिमिनेटरी नहीं है वो कि सारी हिंदुस्तान के लोगों को 51 टू 87 और आसाम को 71?
हम्म। हम्म।
हम्म? अब किसको बेवकूफ बना रहे हैं आप लोग? अगर हिंदुस्तान, मैं बोल रहा हूं ना, अगर जागा नहीं तो हिंदुस्तान हिंदुस्तानी नहीं रहेगा। जिस जिस तरह से हमारे freedom fighters and founders of India, framers of constitution, जो इंडिया का आइडिया जो सोच के रखे थे, वो तो बिल्कुल सत्यानाश हो रहा है, बिल्कुल हो भी जाएगा।
ऐसा तो नहीं है जैसे अ, अभी बीजेपी गवर्नमेंट।
मदानी साहब क्यों ऐसा बोले? मदानी साहब को नहीं मालूम? मदानी साहब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, कैसा बोल सकते हैं मदानी साहब?
हम्म।
ये बेजिम्मेदारी की बात कैसे कर सकते हैं मदानी साहब? हाँ, विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स, अच्छे लीडर हैं, एक एक माने भी इंटेलेक्ट भी हैं।
हम्म।
अगर मैं बोल रहा हूं ना आपको, ये ऑन फैक्ट है, वेरीफाई कर ले कि जो भी फॉरेन ट्राइब्यूनल्स में कोई भी मेंबर अगर कम मुस्लिम्स को कह रहा है इलीगल इमिग्रेंट ठहरा रहा है तो उसको निकाल के फेंक रहे हैं और उसको ये बोल रहे हैं कि तू ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम्स को आइडेंटिफाई करके इलीगल इमिग्रेंट बोल के डिक्लेयर करना बोल के। क्या मदानी साहब को ये नहीं मालूम? क्या मदानी साहब, कैन मदानी साहब prevail over the home minister? Can Madani साहब ensure that you know this foreign tribunals are conducted on proper rules and regulations? Can he ensure that? ये कंट्रोल है उन, उनके पास?
ऐसा तो नहीं है जैसे कांग्रेस को ईडी और सीबीआई का डर से उनको डराया जा रहा है, उसी तरह मदनी साहब के पास भी ऐसा कोई केस हो जिससे ई कि ई पता नहीं, जैसे कि लोग लोगों का कहना यह है कि बाहर से जो फंड आते थे उसके ऊपर इनके ऊपर कुछ ईडी का दबाव है, ऐसा हो सकता है?
वो तो पाक साफ आदमी है ना। अब मुझे नहीं मालूम फरहान, उसका तो इल्म मुझे नहीं है, लेकिन जहां तक हम जानते हैं एक टॉल लीडर है कम्युनिटी के, he should behave like that.
हम्म।
आप बोलते NRC पूरी जगह लगा दो, कहां कहां लगेंगे अब NRC? NRC Assam में डिजास्टर हो गया है, क्योंकि जो इलीगल इमिग्रेंट्स को फाइनल डिक्लेरेशन होगा उनको डिटेन छह डिटेंशन सेंटर्स में डेढ़ हजार लोग को रखे हैं फरहान साहब, छह।
हम्म।
एक लाख या तीन लाख से ज़्यादा इलीगल इमिग्रेंट्स फाइनली निकलने वाले हैं आसाम से। आप सोचिए कि उनको कितने डिटेंशन सेंटर्स बनाने पड़ेंगे, उसके बाद उनका क्या होगा। स्टेटलेस सिटीजन्स बन के घूमेंगे इंडिया में, उनको कोई भी गवर्नमेंट के बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे, उनको सैलरीज नहीं मिलेंगे, सोशल बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे, इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। क्या मदानी साहब का विजन इतना अच्छा है?
अभी बहुत सारे नॉन मुस्लिम ने ट्विटर पे लिखा है कि आप NRC लगाना है तो आप लगा लीजिए, हम कोई भी उसके अंदर शामिल ही नहीं होंगे, तो आपको जितना डिटेंशन सेंटर बनाना है बनाओ, हम सब वहीं आके रहेंगे। तो अगर अगर ऐसा हुआ तब क्या होगा?
किस बॉयकॉट करेंगे। गांधी ने हमको सिखाया है ना, आ, क्या बोलते हैं, पीसफुल बॉयकॉट।
हम्म।
NRC NRC Assam में इसलिए लगाया गया था कि उस ज़माने में जेशन और एस के सिन्हा जो गवर्नर थे, उन लोगों को डाउट आया, और इंद्रजीत गुप्ता जो कम्युनिस्ट पार्टी के थे लेकिन होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया थे, उन लोगों ने अचानक कह दिया कि टेन मिलियन इलीगल इमिग्रेंट्स हैं आसाम में, खुद आसाम के लोग सिर्फ फोर्टी नाइन परसेंट है, तो ये तो डरने की बात थी, इसलिए वहाँ पे वो लगाया गया एंड उसके नतीजा आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्लॉप हो गया। अब वो सोनोवाल जो चीफ मिनिस्टर हैं जो डिमांड कर रहे थे, वो लोग बोल रहे हैं कि नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं करेंगे NRC, वो लोग बोल रहे हैं, जानते हैं आप सोनोवाल जैसे सीएम लोग वो भी डर गए हैं कि NRC is a disaster, now they they don't know what to do with it.
जी,
So India India में करेंगे तो आप, आपको अंदाजा है।
तो जी नहीं, ये अगर सही रहता कि अगर आप सबके लिए कर रहे हैं और क्लीन कर रहे हैं इंडिया को, तो एक बात फैक्ट, चलो ठीक है, बात सही है, लेकिन जब आप टारगेट कर रहे हैं किसी एक कम्युनिटी को, तो यहाँ तो नफरत के अलावा आप कुछ पैदा नहीं कर रहे।
इंडिया में आप जानते हैं बांग्लादेश में 11 मिलियन इलीगल हिंदू इमिग्रेंट्स काम कर रहे हैं, इलीगल, और उनके जो रेमिटेंसेस इंडिया को भेज रहे हैं फिफ्थ हाईएस्ट है पूरी दुनिया का देखे तो आप।
हम्म। जी।
क्यों पता है आपको? बांग्लादेश का जीडीपी ग्रोथ 187 टाइम्स बढ़ा है कंपेयर टू चाइना 179 है, इंडिया का 117 है। इकोनॉमी उधर बेहतर है, जॉब्स उनको वहां मिल रहे हैं। 11 मिलियन तकरीबन हिंदू इमिग्रेंट्स वहां काम कर रहे हैं।
हम्म।
ये एक इकोनॉमिक थिंग है फरहान साहब। तब वो एक जंग हुई थी, जॉब्स नहीं हुए थे, शायद इधर लोग आ गए होंगे, लेकिन जो हिसाब का ये बोले कि 20 मिलियन आ गए, कहाँ है 20 मिलियन?
हम्म।
कितने ढूंढ के निकाले आप? वो खोदा पहाड़ निकला चूहा, ये हाथ हुआ, ये ये हाल हुआ आपका।
नहीं, अब इस स्पीच से तो क्लियर कट है कि एक कम्युनिटी को साइड लाइन करना है और उनको सताना है।
एब्सोल्युटली क्लियर है, एब्सोल्युटली क्लियर है।
हम्म, क्लियर है,
ये बाकी हिंदुस्तान को ये दिखाना चाहते हैं कि देखो हमें हिंदू राष्ट्र बनाने वाले आ गए, अब ये लोग जो बच गए हमें इनको सेकंड क्लास सिटीजन्स बनाएंगे।
हम्म। हम्म। तो डिवाइड एंड रूल वाली बात है,
Destroy and rule, not divide and rule, destroy and rule.
destroy and rule,
तो मुझे मैं मेरा ये यकीन है कि हमारे हिंदू भाई सबसे बड़ा हमारे मुहाफिज उन्हें, हमारे लीडर्स नहीं हैं, हमारे लीडर्स मर गए।
हम्म।
कहाँ है लीडर्स? एक जिंदा लीडर की बात बताइए आप, वो सब मर गए।
हम्म।
हमारे मुहाफिज होंगे हिंदुस्तान में, हमारे हिंदू भाई होंगे।
हम्म।
आप देख रहे हैं ना, सबसे फोर फ्रंट when guard ये फैसिस्ट के खिलाफ लड़ रहे हैं, सो हिंदूज।
हम्म।
मुस्लिम के लीडर्स अभी बात करें ना, हमें कैसे स्टेटमेंट्स आ रहे हैं बोल के लगा दो पूरे इंडिया में।
हम्म। नहीं तो मुस्लिम जो लीडर है वो क्लियर कट नजर आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ, चाहे वो मौलाना हो चाहे मुफ्ती हो चाहे लीडर हो, वो सिर्फ अपने फायदे की बात कर रहे हैं, उसके अलावा कुछ नहीं है।
सभी अपना, मुझे नहीं मालूम इन, इन ये जो मदानी साहब है उनके क्या ट्रांसैक्शन से मुझे नहीं मालूम, मैं इनको अभी भी लुकअप करता हूँ as a Muslim leader, but इतनी बड़ी बात कह देना कि आप हिंदुस्तान में NRC को लिखा दो, डाल दो, आप आसाम में जाके क्या करें?
hmm.
आप इतने लोगों को जो डिक्लेयर कर रहे हैं या खुले मुस्लिम्स को डिक्लेयर कर रहे हैं, उनके बारे में आप क्या सोचें? क्या आप गवर्नमेंट से एंगेज करें एज ए मुस्लिम लीडर के जो इलीगल इमिग्रेंट्स को आप डिक्लेयर कर रहे हैं उनका फ्यूचर क्या? एज ए मुस्लिम लीडर आप दिल्ली में बैठ के इतने इतने बड़े बयान देते हैं, व्हाट अबाउट देम? क्या गलती है उनको? कॉन्स्टिट्यूशन में खुला डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। अमित शाह खुला बोल रहे हैं, हमें ऑनरेबल होम मिनिस्टर बोल रहे हैं कि जो भी डिक्लेयर होंगे, हिंदू मत डरो, पारसी मत डरो, बुद्धिस्ट मत डरो, जैन मत डरो, हम आपको सिटीजनशिप दे देंगे अमेंडमेंट करके, सीएबी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल ला के।
हम्म। जी।
लेकिन where he silent he is most dangerous, कि दूसरे लोगों को हम वापस जरूर भेजेंगे।
हम्म। हम्म।
आप इसके देखिए, ये आर्टिकल 15 कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन है। दूसरी बात यह है, ये लोग पाकिस्तान में अहमदियाज हैं, जिसे पाकिस्तान खुली तरह से बोल के है कि दे आर अपोस्टेट्स, मतलब दे आर नॉट मुस्लिम्स.
हम्म।
आप उनको क्यों इंक्लूड नहीं करें? खादियाना लोग आपको वोट डालते हैं ना, है ना, आपको वोट डालते हैं बेचारे, आ, उनको उनको मैं उनको ब्लेम नहीं करता, एक किस्म से उनका प्रोसिक्यूशन चलता, उन आप उनको वोट डालते हैं, उनको क्यों नहीं इंक्लूड करें?
हम्म। जी।
क्या वो इंसान नहीं है? क्या पाकिस्तान में सबसे ज्यादा, मैं कुछ गलत अल्फाज यूज कर रहा हूँ फरहान साहब, ये इतना गुस्सा आता है, सबसे ज्यादा पाकिस्तान में मारे से कौन से माइनॉरिटीज को, शियास को ना, आप उनको क्यों नहीं देते?
हम्म।
हाँ, रोज ही हम लोग सुनते हैं कि जो क्वेटा में हजाराज हैं और जो वहां शियास हैं, मैक्सिमम एन मास उनको क्लीन कर रहे हैं पाकिस्तान में, आप उनको भी दीजिए। और जो पैंतीस हजार मलया तमिल्स जो इंडिया के श्रीलंका को गए थे 83 में, जब उनको सिन्हालिस मारे, वो आके 35,000 अभी भी इंडिया में है, दलित हैं, आप उनको क्यों नहीं?
जी।
क्या दलित के खिलाफ आप प्रेजुडिस है आपको, मुस्लिम के खिलाफ आपको क्यों?
हम्म।
Why is that you have you have always have a bone to pick with this two communities?
हम्म।
एक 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 आपको 303 या 302 सीट्स मिले, इसके एरोगेंस में मत रहिए। 39% of India has voted for them, rest of the India is still secular.
हम्म।
I have hope in that India, that India will prevail upon this few. BJP में ऐसे खराब लोग नहीं है, बीजेपी में ऐसे, आप जानते हैं बीजेपी में लेफ्ट राइट एंड सेंटर है, ये लोग एक्सट्रीम राइट के लोग हैं।
हम्म।
बीजेपी में भी राइट है, बीजेपी में भी सेंटर है। They are not happy with this people.
हम्म। हम्म।
You आप देखिए, आप जर्मनी में भी एक फेज आया, फेसिस्ट एंड नाजिज्म का आया। हर मुल्क के हिस्ट्री में ऐसा एक ऊंड होता है, ऐसा एक पस फॉर्मेशन होता है, उसके बाद लिबरेट होते हैं। फ्रांस में हुआ, जर्मन में हुआ, इटली में हुआ, अब हिंदुस्तान में हो रहा है।
तो एक जब रूलिंग गवर्नमेंट जो होती है, रूलिंग गवर्नमेंट जब होती है, एक अपने सीमा से ऊपर पार कर जाती है तो उसका फॉल होना ज़रूरी है। तो लगता है कि आज नहीं तो कल इनका भी तो पता।
कब तक पिलाएंगे आप रिलीजन का शराब?
हम्म। हाँ,
कब तक पिएंगे लोग? चंद लोग हैं।
ये झूठ की बातें कब तक करते रहेंगे?
कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज
क्योंकि देखिए अभी कभी भी कोई भी स्पीच में क्या कर रहे हैं और देश का भलाई कैसे होगा वो बात नहीं हो रही है।
नहीं नहीं,
हर लेक्चर में NRC 370, 35A यही रिपीट हो रहा है।
370 का जो आप मुझे फरमा रहे थे कि यू नो बोले कि हम उखाड़ के फेंक दिए, this is not the language you know that comports with the dignity of home minister.
हम्म। जी।
370 को उखाड़ के फेंक फेंक सकते नहीं। अगर आप ये लैंग्वेज कर रहे हैं तो you are admitting that you have done something very tyrannical.
हम्म।
मतलब एक, एक क्या बोलते हैं उसको, एक जुल्म करे जैसा बात करें आप।
हम्म।
आप उसको बोलना था तो एक सही तरीके से भी बोलना था कि देखो हमने ये मैंडेट था, ये मैंडेट था, हमें मैंडेट यूज करे, उखाड़ के फेंक दिया बोले तो क्या आप क्या सब हिंदुस्तान को उठा के आपको और वोट आए तो हिंदुस्तान को सब मुसलमान को मार देंगे आप?
हम्म। हम्म। क्या मतलब? हम्म।
You will you commit genocide? NRC के बारे में डरने की रेस्ट ऑफ इंडिया में आसाम छोड़ के कोई डरने की ज़रूरत बिल्कुल ही नहीं है। फियर मॉन्गरिंग लोगों के बातों में मत आइए, अपने डॉक्यूमेंट्स रख लो और ज़िंदगी चलाते रहो। कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा स्ट्रांग है और इंशाल्लाह अच्छे लीडर्स को चुनो जो आपके रहनुमा रहबर बन सकें। ऐसे वैसे लोगों को छोड़े और ऐसे लूज स्टेटमेंट जो मैं सुन रहा हूँ हमारे फरहान साहब बोले, ऐसे लीडर्स हमारे लीडर्स नहीं हो सकते।
Thank you so much watching IndianMediaBook. Subscribe and share the channel. Thank you.